नमस्कार दोस्तों, आज एक और खास विषय पर वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, इसमें बात करने वाला हूं, यदि आप में से किसी को लगता है कि आपको कोई दूसरा व्यक्ति सफलता दिला सकता है, कोई और आपके लिए सफलता के लिए एफर्ट कर सकता है, तो आप बहुत बड़े धोखे में हैं, आप बेवकूफी कर रहे हैं, आप मूर्खतापूर्ण बात कर रहे हैं। इस धरती पर केवल एक व्यक्ति है जो आपको राजनीति में सफलता दिला सकता है, केवल एक व्यक्ति है जो आपकी सफलता या असफलता के लिए पूरी तरह जिम्मेदार है, और वो व्यक्ति कोई और नहीं है, वो व्यक्ति केवल आप हैं। माने या ना माने, ये कड़वा है लेकिन सच है, आपकी सफलता या असफलता के लिए केवल आप जिम्मेदार होंगे, कोई और जिम्मेदारी नहीं ले सकता, कोई और जिम्मेदार नहीं हो सकता। लोग आपको गाइड कर सकते हैं, कोई मेंटर हो सकता है, कोई ट्रेनिंग दे सकता है, समझा सकता है, सिखा सकता है, लेकिन करना ना करना तो आपके ही हाथ में है। मुझसे बहुत सारे लोग कहते हैं मैं तो बहुत काबिल हूं, मैं अपनी काबिलियत के आधार पर सफल हो सकता हूं, लेकिन उस काबिलियत का इस्तेमाल तो आपको ही करना पड़ेगा, वरना वरना वो काबिलियत, वो टैलेंट किस काम का जब दुनिया को पता ही ना चले कि आप टैलेंटेड हैं, और आपका टैलेंट यदि किसी के जीवन में पॉजिटिव बदलाव नहीं आ, ला रहा तो वो टैलेंट आपके लिए टैलेंट हो सकता है, दुनिया के लिए उस टैलेंट की कोई वैल्यू नहीं है। और कोई कोई व्यक्ति आपको उंगली पकड़ के सफलता के रास्ते पर नहीं ले जा सकता, किसी को ले जाना भी नहीं चाहिए, क्योंकि हर कोई अपनी सफलता के लिए खुद जिम्मेदार होगा, अपनी असफलता के लिए खुद जिम्मेदार होगा। और ज्यादातर ज्यादातर लोग दूसरों को मिसगाइड करते हैं, गाइड नहीं करते हैं। तो आप हो सकता है जिस पर डिपेंड हो रहे हो, हो सकता है जिस पार्टी संगठन में आपको सोच रहे हो कि सामने वाला व्यक्ति मेरा सीनियर पदाधिकारी, मेरा एमएलए, मेरा एमपी, वो मुझे रास्ता दे देगा, वो मुझे जगह दे देगा, वो मुझे सफलता दिला देगा, नहीं दिलाएगा। हो सकता है वो आपके लिए कितना ही वफादार हो और आप उसके लिए कितने वफादार हो, हो सकता है वो कितना ही कहता रहे कि नहीं नहीं मेरे बाद तुम्हें ही मौका मिलने वाला है, मैं तुम्हें ही अवसर देने वाला हूं, तुम तो मेरे खास हो, ये सब बातें बोलेगा तब तक जब तक कि उसके परिवार का कोई व्यक्ति आपकी जगह लेने के लिए तैयार नहीं हो रहा, या उसका बेटा बेटी उसका भाई उसकी जगह लेने के लिए तैयार नहीं हो रहा। जैसे ही कोई और विकल्प तैयार हो गया, आपको दूध में पड़ी मक्खी की तरह निकालकर फेंक दिया जाएगा। इसलिए आप अपनी अपनी सफलता असफलता के लिए खुद को जिम्मेदार ठहराइए। और यदि यदि आप दूसरों पर दोषारोपण करते हैं, यदि आप इस तरह के व्यक्ति हैं जो आप दूसरों पर भरोसा कर लेते हैं ब्लाइंडली और आपको लगता है वो व्यक्ति मुझे सफलता दिला देगा, ये व्यक्ति मुझे सफलता के रास्ते पर पहुंचा देगा, नहीं पहुंचाएगा, बता सकता है। मुझसे लोग कहते हैं सर आप भी तो गाइड हैं, आप भी तो ट्रेनर हैं, आप भी तो सिखा सकते हैं, आप भी तो सफलता दिला सकते हैं। सिखा सकता हूं, दिलाना ना दिलाना, सफलता मिलना ना मिलना आपके हाथ में होगा, क्योंकि उन रणनीतियों का इस्तेमाल करना पड़ेगा। है बढ़िया डॉक्टर के पास गए और डॉक्टर ने आपको बढ़िया दवाई दी, लेकिन आपने उस दवाई को खाने के बजाय घर में जाकर के रख दिया, वो दवाई किस काम की?
उस दवाई से कोई नतीजा नहीं आने वाला, वो दवाई किसी काम नहीं आने वाली। दवाई काम तभी आती जब उसको खाया जाता। रणनीति तब काम आएगी जब रणनीति को इंप्लीमेंट किया जाएगा। रणनीति के पता हो जाने के बाद भी सफलता हो मिल जाएगी, राजनीति में सफल हो जाएगी, इसकी कोई गारंटी नहीं है। इंप्लीमेंटेशन इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए हमें मानसिक रूप से तैयार करना होगा कि हमें एफर्ट करने पड़ेंगे और कोई इजी सक्सेस नहीं होती, सफलता के शॉर्टकट नहीं होते, कोई आसान रास्ता नहीं हो सकता है, मुश्किल रास्तों पर चल करके ही सफलता मिलेगी। तो जीवन में जब भी तुम्हें लगे कि कोई ये कह रहा है कि ये आसान रास्ता है, ये शॉर्टकट है, यहां से आकर के राजनीति में सफलता मिल जाएगी, समझ लेना वो आपको बेवकूफ बना रहा है, आपको मूर्ख बनाना चाहता है और आपको चाहता है कि आप यही सोचते रहें और जीवन भर इंतजार करते रहें, मेरा दिन आएगा, मेरा समय आएगा। होता ना कई लोग कहते हैं अपना टाइम आएगा, अपना टाइम आएगा, अपना टाइम आएगा, और ये कहते कहते बुढ़ापा आ जाता है और एक दिन डॉक्टर बोलता है हॉस्पिटल में इनका समय आ गया, मतलब समय आ गया। आपको क्या ध्यान रखना है? आपको खुद एफर्ट करने है, खुद मेहनत करनी है, दूसरों पर केवल इतना डिपेंड रहना है कि कोई मुझे गाइड कर दे, अच्छी बात है, नहीं गाइड करे तो भी फर्क नहीं पड़ता। मेरे पास पैसा है या नहीं है मुझे फर्क नहीं पड़ता, मुझे कोई क्या कहता है मुझे फर्क नहीं पड़ता, लोग मेरे बारे में क्या बात करते हैं मुझे फर्क नहीं पड़ता, मुझे सफल होना है और मुझे सफल होने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। भले ही राजनीति के बारे में ज्यादा पता है नहीं पता है, भले ही ज्यादा सपोर्ट है नहीं है, सफलता के लिए ये आग, ये इच्छा, बर्निंग डिजायर का होना और उसके लिए खुद को जिम्मेदार ठहराना, क्योंकि जो लोग भी सफल हुए वो भी जीवन में बहुत बार फेल हुए हैं, लेकिन फेल होते समय उन्होंने कभी अपनी फेलियर का दोषी किसी और को नहीं ठहराया। वो वो किसी को ठीकरा फोड़ने के लिए नहीं रखते हैं कि मैं जब फेल हो जाऊंगा तो इसके ऊपर ठीकरा फोड़ दूंगा। वो अपनी सफलता या असफलता के लिए केवल और केवल खुद को जिम्मेदार ठहराते हैं, क्योंकि वो जानते होते हैं कि कोई दूसरा व्यक्ति मुझे मेरी ना तो सफलता दिला सकता है ना असफलता दिला सकता है, केवल मार्गदर्शन कर सकता है, केवल गाइड कर सकता है। जो लोग सो रहे होते हैं उनको उठाया जा सकता है, लेकिन जो सोने का नाटक कर रहे हैं उनको कैसे उठाएंगे आप? जो एक्ट कर रहे हैं, बहुत सारे लोग हमारे आसपास ऐसे हैं जो एक्टिंग कर रहे हैं और बाद में जब वो जीवन में फेल हो जाएंगे, होंगे ही, पिचानवे परसेंट लोग फेल ही होंगे। मैं समझा लूं, आप समझा लो, दुनिया के कोई बड़े से बड़े लोग आ जाएं, संत महात्मा गुरु आ जाएं, ट्रेनर आ जाए, वो कितना ही समझा ले उसे फेल ही होना है। पिचानवे परसेंट लोग सफल नहीं होंगे, पांच प्रतिशत ही होंगे, क्योंकि पिचानवे प्रतिशत के पास कोई ना कोई कारण है सफलता ना पाने का, कोई ना कोई बहाना है। और ये जो बहाना देने की बीमारी है, ये इतनी इतनी ज्यादा संक्रमण की बीमारी है कि अगर दस दिन आप इन बहानेबाजों के साथ रहने लगे तो हो सकता है आप भी कोई ना कोई बहाना ढूंढ लें। इन्हें बोलो सुबह जल्दी उठना है, इनके पास कोई बहाना है सुबह जल्दी ना उठने का। इनको बोलो मेहनत करनी है, इनके पास बहाना है मेहनत ना करने का। इनसे बोलो नया काम करना है, वो उनके पास कोई ना कोई बहाना है नया नहीं करने का। उनसे बोलो सीखना है, उनके पास बहाना है ना सीखने का। उनको बोलो आपको इन इन चीजों पर समय लगाना है, उनके पास कोई ना कोई बहाना है उन चीजों पर समय ना लगाने का। उनको बोलो सोने का समय कम करना है, उनके पास कोई ना कोई बहाना है ज्यादा सोने का।
क्यों? क्योंकि पहले से तैयार हैं, और जब पहले से तैयार हैं तो मान लीजिए नाकामयाबी के रास्ते पर ही पहुंचेंगे, सफलता इनको नहीं मिल सकती। आप में से कोई भी अगर ये सोचता हो कि कोई और करेगा, कोई नहीं करेगा, आपको खुद करना पड़ेगा। और 200 मील का सफर भी तय करना है तो पहला कदम उठाना पड़ेगा। जब पहला कदम उठाएंगे तो आप 200 मील का भी सफर तय कर लेंगे, लेकिन जब तक पहला कदम नहीं उठाएंगे ये सफर 200 मील का ही बना रहेगा, ये बिल्कुल कम नहीं होने वाला है। एफर्ट आपको करने, जिंदगी आपकी है, मैं गाइड कर सकता हूं, मेरे जैसे बहुत सारे लोग हैं जो आपको गाइड कर सकते हैं, आपका रोड मैप बना सकते हैं, आपको सलाह दे सकते हैं, आपको कहीं कोई दिक्कत आती है तो आपको सही और गलत का भेद बता सकते हैं, लेकिन काम आपको करना है, एफर्ट आपको करने, चलना आपको पड़ेगा। इस धोखे में मत रहिए, अपने आप को इससे बाहर निकालिए, क्योंकि कई लोग हैं, बहुत सारे साथी हैं, राजनीति में उनको शिकार बनाया जा रहा है यार। उनके सीनियर पदाधिकारी, उनके एम एल एज, एम पीज, उनके क्षेत्र के पदाधिकारी, जिला अध्यक्ष, प्रदेश अध्यक्ष, वो उनको बार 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 ये बोल रहे हैं, हाँ मैं करूंगा आपके लिए, मैं आपके लिए एफर्ट करूंगा, मैं आपके लिए करूंगा, मैं आपके लिए करूंगा। और समय आने पर वो अपने परिवार को, अपने भाई बहन को, अपने खास लोगों को ले जाते हैं और आप छूट जाते हैं। ऐसे ऐसे डिपेंड होना छोड़िए, बोलते, बोलने दीजिए उनको, मैं आपके लिए करूंगा। उनके शब्दों को केवल शब्द ही रखिए, उन शब्दों पर विश्वास मत करिए। कर देगा तो अच्छी बात है, नहीं भी करेगा तो कोई फर्क नहीं पड़ता। और मैं अपनी टीम में किसी को नहीं कहता कि तुम्हें मैं सफलता दिला दूंगा, मैं सिर्फ ये कहता हूं मैं कोशिश करूंगा तुम्हें सही और गलत का अंतर बता दूं, चलना तुम्हें पड़ेगा, एफर्ट तुम्हें करने पड़ेंगे। ये मत सोचना, और एफर्ट तुम्हें करने तो अपनी सफलता असफलता के लिए जिम्मेदार भी खुद ही होना पड़ेगा, जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। क्योंकि मैं तो बहुत सारे लोगों को गाइड कर रहा हूं, दो दो ढाई हजार लोग ऑलरेडी हैं जिन्हें गाइड कर रहा हूं, और मेरा टारगेट है लाखों लोगों को गाइड करना। तो मैं सबके लिए ये नहीं कह सकता कि तुम्हारी सफलता की गारंटी मैं ले सकता हूं, मैं गाइड करने की गारंटी ले सकता हूं।